If the sum of first n, 2n and 3n terms of in AP be s1, s2 and s3 respectively, then prove that s3 equals to 3 times of s2 minus s1. बहुत easy question है देखें, इसमें आपको बस क्या करना है एक बार s1 का answer find करना है, s2 का answer find करना है, s3 का answer find करना है, s1 क्या है आपको question ने mention किया हुए आपको sum of first n terms है s1, sum of first 2n terms है s2 और sum of first 3n terms है s3, तो s1 किसके एकवाल होगा, s2 n के एकवाल होगा, और s3 किसके एकवाल होगा, s3 n के एकवाल होगा, तो s1, s2, s3 इन तीनों का answer find करते है, फिर आपको s2 minus s1 का answer find करना है, उसको 3 से multiply करना है, और आप अपने अब देखेंगे कि जो answer आएगा, वो s3 के एकवाल आजाएगा, ठीक है, पहले s1 find करते है, फिर s2 find करते है, फिर s s1, s1 किसके एकवाल है, question में mention किया कि s1 है, sn के एकवाल, sn का formula आप जानते है, number of terms by 2, 2 times of a, plus number of terms, minus 1 multiplied by d, अब आप ये bracket open करके, n और minus 1 को d से multiply कर ले, n by 2, ये होगे 2a plus dn, minus d, ये होगे equation 1, आपको s1 का answer मिले है, अब आप s2 का answer है, s2 किसके एकवाल है, s2 है, s2n के एकवाल, बस जो number of terms यहाँ पर n था, अब number of terms यहाँ पर क्या होगे, 2n हो गया, तो sum of 2n terms का formula क्या होता है, number of terms by 2, तो number of terms के 2n, 2n by 2, 2 times of first term, plus number of terms, यहाँ पर कितना है, 2n, minus 1 multiplied by d, ये 2 और ये 2n दुनों का आप ऐसे भी छोड़ सकते है, एसे छोड़ने की विछ रीजन कहती है, कि आपको s2 minus s1 का answer पाइंड करना है, तो यहाँ पर भी denominator में 2 रहेगा, यहाँ भी denominator में 2 रहेगा, तो minus करते टाइम आपको common भी मिल सकते है, lcm दिन अबड़े तो आप lcm भी ले सकते है, ठीक है, आइए तो इसको एक बार हैसे आपको पता है, sum up to 3n terms के एकोई, हाई, s3 is equal to sum up to 3n terms, formula आपको पता है, number of terms by 2, number of terms क्या है, 3n, तो 3n by 2, 2 times of a plus number of terms minus 1 multiplied by d, तो यह होगया 3n by 2, आपको आप bracket open करेंगे, 2a plus 3dn minus d, यह होगया equation 3, अब आपको s2 का answer मिल गया है, यह आपको s1 का answer मिल गया है, अब आपको s2 minus s1 का answer find करना है, फिर उसको 3 से multiply करना है, और देखना है कि जो answer आता है, 3 times of s2 minus s1 का, वो s3 के equal आता है, ठीक है, आइए, अब हम s2 minus s1 का answer find करते है, s2 कितना है था, s2 है था, 2n by 2, 2a plus 2dn minus d, इसके एकवन, और s1 कितना है था, n by 2, 2a plus dn minus d, इसके एकवन है था, ठीक है, अब देखे, इस term में और इस term में आपको n by 2 common मिल सकता है, तो अब n by 2 को common ले ले, n by 2 common लेने के बाद ये 2 भार बढ़ जाएगा, तो 2 times of 2a plus 2dn minus d, और ये पुर n by 2 भार आ गया है, तो minus, minus का sign जेकवन हम bracket देखे लिखते है, ठीक, अब देखे, इसको अब आइसे लिख सकते है, n by 2, अब bracket open करेंगे, तो ये हो जाएगा, 4a plus 4dn minus 2d, यहां भी bracket open करते हैं, तो सबका sign change हो जाएगा, तो minus 2a minus dn plus d, अब आपके पास answer आ गया है, n by 2, 4a minus 2a, ये कितना हो गया, 2a, 4dn minus dn, ये कितना हो गया, 3dn minus 2d plus d, ये कितना हो गया, minus d, तो आपको s2 minus s1 का answer मिल गया है, अब आपको 3 times of s2 minus s1 का answer find गया है, अब आपको 3 से multiply करते हैं, तो 3 times of s2 minus s1, ये किसके equal हो का, इसको पूरे को आपको 3 से multiply करना है, तो बस आप ऐसे लिख दे, 3n by 2, 2a plus 3dn minus d, अब आपको 3 times of s2 minus s1 का answer मिल गया है, और पूफ करना था कि ये s3 के equal, हमने वोपर s3 का answer find किया था, एक बड़ देखते है, s3 का answer ये ही था ज और आपको क्या मिला है, ये रहा देखिए, 3n by 2, 2a plus 3dn minus d, तो आप इसके बदले क्या लिख सकते है, s3, जो आपको प्रूब करना था, वो प्रूब होगी, equals to s3, ये प्रूब करने बोलावाता, hence proof, बहुत easy question है, और important question भी है, और भी आप description box जरूँ चेक करें, जितने भ तब का link आपको description box से मिलेगा, अब आपर serial number 1, 2, 3, 4 करके सारे question को देखिए, उसमें कोई भी problem हो, तो comment box से mention करें, thank you guys